Hello children, welcome to Let's Learn Primary Basics.
प्यारे बच्चों, आज हम मेरा विद्यालय विषय पर दस पंक्तियाँ लिखना सीखेंगे कि कैसे हम अपने विद्यालय के बारे में दस पंक्तियाँ लिखते हुए उसका विवरण दे सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। मेरा विद्यालय लिखते समय जो पहली पंक्ति होगी उसमें आप अपने विद्यालय का नाम लिखेंगे कि आपके विद्यालय का क्या नाम है। मेरे विद्यालय का नाम, जो भी आपके विद्यालय का नाम है वो यहाँ पर लिखकर लास्ट में विद्यालय लिखेंगे। मेरे विद्यालय का नाम डैश डैश विद्यालय है। इस डैश डैश वाली खाली जगह में आप अपने विद्यालय का नाम लिखेंगे और वाक्य ख़त्म होने पर पूर्ण विराम लगाना ना भूलें। दूसरी लाइन में जो हम लिखेंगे वो होगा कि हमारा विद्यालय किस एरिया में है, किस लोकेलिटी में है, या जहाँ पर भी आपका विद्यालय है उस जगह का नाम और शहर का नाम लिखेंगे। हम लिखेंगे यह, जैसे हमारा विद्यालय महिपालपुर में है तो हम लिख सकते हैं यह महिपालपुर, और क्योंकि महिपालपुर नई दिल्ली में है तो हम लिख सकते हैं नई दिल्ली में स्थित है। स्थित मतलब वहाँ पर बना हुआ है हमारा विद्यालय। आधा स आएगा स्थित में। अब हमने अपने विद्यालय का नाम बता दिया, जगह बता दी। उसके बाद हम बताएंगे कि हमारे विद्यालय की बिल्डिंग या भवन कैसा है। तीसरी पंक्ति में हम बताएंगे कि हमारे विद्यालय का भवन, बिल्डिंग कैसी है। उसके लिए हम लिख सकते हैं मेरे विद्यालय का भवन विशाल। विशाल का मतलब होता है बड़ा। अगर आप विशाल ना याद रख पाएँ तो आप बड़ा भी लिख सकते हैं, पर अपने विद्यालय पर जो अनुच्छेद है उसको बहुत इम्प्रेसिव बनाने के लिए हम कुछ अच्छे शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं। तो मेरे विद्यालय का भवन विशाल और सुंदर है, क्योंकि हम सबका विद्यालय हरा भरा होता है, साफ सुथरा होता है, तो इसीलिए वह सुंदर दिखता है। तो विशाल और सुंदर है आपके विद्यालय का भवन। भवन का मतलब होता है बिल्डिंग, जैसा आपका विद्यालय बना हुआ है। चौथी लाइन में आप लिख सकते हैं कि आपके विद्यालय में कितने कमरे हैं। ठीक है, तो हम लिखेंगे इसमें अब देखिए हम बार बार मेरा विद्यालय मेरा विद्यालय ना लिखकर यहाँ पे सर्वनाम का प्रयोग कर रहे हैं तो मेरे विद्यालय की जगह हम इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। इसमें पैंतीस, आपके विद्यालय में जितने कमरे हैं आप उतना यहाँ पर संख्या लिख सकते हैं, उतनी संख्या पचास हो सकते हैं। आपके विद्यालय में छोटा स्कूल है तो बीस हो सकते हैं या पच्चीस हो सकते हैं, साठ हो सकते हैं। आपके विद्यालय में जितने कमरे हैं आप यहाँ पर वह संख्या लिख दीजिए। इसमें पैंतीस कमरे और एक बड़ा हॉल है। सभी के विद्यालय में हॉल होता है जहाँ पर फंक्शंस होते हैं, त्यौहार मनाए जाते हैं, जैसे स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, तो बड़ा हॉल है तो आप हॉल लिख दीजिए। और जिनके विद्यालय में हॉल नहीं है वो यहीं पर इसमें पैंतीस कमरे हैं करके ख़त्म कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद अगली लाइन में हम लिख सकते हैं कि आपके विद्यालय में खेलने के लिए क्या सुविधा है, उसके बारे में आप लिख लेंगे। तो हम लिखेंगे इसमें खेलने के लिए, है ना, आप सब खेलते हैं, रिसेस में खेलते हैं, गेम्स पीरियड में खेलते हैं, तो खेलने के लिए बड़ा मैदान, प्लेग्राउंड को हिंदी में मैदान बोलते हैं, मैदान है जहाँ हरे भरे पेड़ पौधे हैं। देखिए अगर आपको अपनी लाइन यहाँ फिनिश करनी है तो आप कर सकते हैं कि खेलने के लिए बड़ा मैदान है, लेकिन आपके स्कूल में अगर मैदान में बहुत अच्छे अच्छे हरे भरे पेड़ लगे हुए हैं तो आप वो भी इंक्लूड कर सकते हैं, और अगर आप नहीं चाहते तो आप ना करें, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। जहाँ हरे भरे पेड़ पौधे हैं, और यहाँ पर वाक्य फिनिश हो गया। उसके बाद आपके विद्यालय में किताबों की क्या सुविधा है, आप ये भी लिख सकते हैं। हम लिखेंगे इसमें एक पुस्तकालय है। पुस्तकालय का मतलब लाइब्रेरी, आपके स्कूल में भी ज़रूर होगी एक लाइब्रेरी। इसमें एक पुस्तकालय है जहाँ हम पुस्तकें या किताबें, दोनों एक ही बात है, पढ़ने जाते हैं, क्योंकि लाइब्रेरी का पीरियड आपका टाइम टेबल के अकॉर्डिंग होता है। वैसे तो आप चाहे पूरा दिन क्लास में पढ़ते हैं, लेकिन कहानियों की किताबें पढ़ने आप पुस्तकालय में जाते होंगे, इसीलिए हमने ये लिखा है जहाँ हम पुस्तकें पढ़ने जाते हैं, बिंदी लगेगी यहाँ पर। उसके बाद आप ये बता सकते हैं कि आपके विद्यालय में पीने के पानी की कैसी सुविधा है, तो हम लिख सकते हैं इसमें पीने के साफ पानी की, साफ पानी की सुविधा है। ठीक है, आप सब साफ पानी अगर पीते हैं तो आप ये लाइन लिख सकते हैं। उसके बाद आप बताएंगे कि आपके स्कूल में कितनी क्लासेस हैं या कितने बच्चे पढ़ते हैं, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। इसमें आजकल आपको पता है नर्सरी केजी को क्या बोलते हैं, बाल वाटिका, है ना, बाल वाटिका बोलते हैं नर्सरी केजी को, बाल वाटिका। और फर्स्ट से फिफ्थ तक प्राइमरी क्लासेस होती हैं, तो हम लिख लिखेंगे इसमें बाल वाटिका और प्राइमरी कक्षाओं में। अब हम अंदाजे से लिख सकते हैं क्योंकि आपको अपने स्कूल में बिल्कुल एग्जैक्ट नंबर नहीं पता होगा। लगभग एक हज़ार, अगर आपके स्कूल में लड़के पढ़ते हैं तो आप छात्र लिख सकते हैं, लड़कियां पढ़ती हैं तो आप छात्राएं लिख सकते हैं, और यदि आपके स्कूल में छात्र और छात्राएं दोनों हैं तो आप ऐसे डैश लगाइए, इसका मतलब छात्र और छात्राएं पढ़ती हैं। तो जो भी आपके स्कूल में पढ़ते हैं आप उस हिसाब से छात्र छात्राएं या छात्र और छात्राएं लिख सकते हैं, ये आपके स्कूल के अनुसार आप लिखेंगे। उसके बाद नेक्स्ट लाइन में आप लिख सकते हैं कि आपके स्कूल में कितनी अध्यापिकाएं हैं, तो हम लिख देंगे यहाँ जितनी भी आपके स्कूल में अध्यापिकाएं हैं, मान लीजिए बीस हैं, पच्चीस हैं, हम पच्चीस मानकर चलते हैं, यहाँ पच्चीस। अगर आपके स्कूल में सर हैं तो अध्यापक लिखेंगे, अगर आपके स्कूल में मैडम हैं, टीचर्स लेडी हैं तो अध्यापिकाएं लिखेंगे, और यदि कुछ सर हैं और कुछ मैडम हैं तो आप ऐसे डैश लगाइए, ये योजक चिन्ह होता है, इसका मतलब होता है और, अध्यापक और अध्यापिकाएं हैं।
जो हमें मेहनत और लगन से, आपकी टीचर्स आपको बहुत मन से पढ़ाते होंगे तो आप लिख सकते हैं जो हमें बहुत मेहनत और लगन से पढ़ाते हैं। ठीक है, ये अध्यापक अध्यापिकाओं की बात हो गई। और जब आपके स्कूल में इतनी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, इतनी अच्छी पढ़ाई होती है, तो मुझे उम्मीद है आप सभी को अपना स्कूल बहुत अच्छा लगता होगा। आप रोज़ वेट करते होंगे सुबह होने का कि आपको स्कूल जाना है। तो जैसे हमें भी अपना विद्यालय अच्छा लगता है, आपको भी लगता होगा। तो हम लिखेंगे, मुझे मेरा विद्यालय बहुत अच्छा लगता है। मुझे मेरा विद्यालय बहुत अच्छा लगता है। तो आज हमने ये 10 लाइंस या अनुच्छेद या ऐसे कुछ भी कह सकते हैं, निबंध कह सकते हैं, लिखा है मेरे विद्यालय पर। तो मैं आशा करती हूँ आपको हर पॉइंट समझ आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम ऐसी नई नई वीडियोस लगभग डेली बनाते हैं। तो till the next video, take care and keep learning. Bye bye.